इस माटी में सुन महरवां जब तलक एक भी शास हो तेरी पीत नाबिस रामे यही हो टोपे अर्णास हो इस माटी में सुन महरवां जब ही मिसार देते हैं तब ही तुमारा विचार जड़ता है तो बराबर ये तो बहुत सची है इदर से माटी में सुन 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 म कभी किसको विश्वास नहीं होता है तो ऐसी अकुर्षी में बगवान बनके बैचेंगे पर ये पिर्किर्टी आप ही बना के रखती है तो सचाई कहा जाएगी सचाई किदर जाएगी जे तुम निश्काम है, निरिच्छा है कोई भी अंदर में मोग बाह नहीं है तो देखो तुमारा रस्ता खाली खाली परा है खाली रस्ते में हम सब चल रहे हैं रस्ते में कोई रोपता थो रही है सब के लिए खाली रस्ता परा है ऐसे इधर भी अपने सरूप को जाने के लिए तुमको 24 गंता है कोई स्वाल पूचे, तो गुरस्त में है सा मैं, चाहिभी बाबा बन सकता हूं? गुरस्त में. हम आजाब बोलो. चरश्त में बन सकेगा, या सन्यास में कोई बन सकेगा. तुर्दा तुम्हारी सरु सुग्दा है, गल में तु उन्चुपकर बैच और तुमको दरू खाना देगा, बोलेगा, मैं खाता हूं, ये भी खाए, पर सन्यास में तु अकरी कोछी में बैठेगा, कोई पुछेगा भी ने, आको मारम नहीं है, सन्यासी भी अपने को कभी श सरी चुड़ा है, तो पाप बाचाता है, अर जनम बरन से छूच जाएगा, दुखों पापों से छूच जाएगा, पर जो देवता को पुझेगा, नासन पदात में लेगा, उस लोक में जाएगा, उस लोक में जाएगा, पितर लोक में जाएगा, भूतों के लोक में जाए में इजा देखो सब बोलेगा आप ये पूजा चुराते हैं आप दान चुराते हैं आप ये भक्ती चुराते हैं आप ये चुराते हैं समझे हम चुराते हैं और मैं किस लिए चुराते हूं मुक्ती देने के लिए मुक्ती में कि तुम्हारा एक भी करम आ जाएगा तो जैसे 살hradzaj और कि नीजी निजी आतम हूं। खरेएँ ओम बगवान जी जिए क्या है कि क्या भोलते हैं। गुरु तो सिरफ सुजागी देते हैं, अगर हम निरिच्छा जा निश्काम हैं तो रास्ता साफ होता जाएगा, तुम अपने अनुबव से उठना, अपना ही अनुबव करेंगे ना, ग्रस्त में हैं, जा कुवारे हैं, जा ग्रस्त में हैं, अपना ही अनुबव हमें आगे बढ़ाएगा, Google देवता नहीं बढ़ाएगा हम आज कल Google की उस तुनिय डिजिटल वाल्ड में हैं, लेकिन हमें अपने अनुबव से ही उठना है, इससे भी क्या, इससे भी क्या, गर में, इससे क्या, उससे क्या, जो भी नाम रूप है आपके गर में, इनी चीजों से उठोगे ना, बाहर थोड़े ना सवाल पूछने के लिए तुमारे पास 24 गंटे हैं, जब हम सत्संग जाते थे, हम 24 गंटे का आनुबव करके question answer करते थे, तो भगवान जी बोलते हैं, तुमारे पास 24 गंटे हैं, गरस्त में कितने सवाल होते हैं, और सब चुपा देती हैं, फटप, कपड़ा जैसे चुप इलाज कैसे होगा, डॉक्टर को बीमारी बताते हैं, तो इलाज होता है, गरस्त में निश्कामी बढ़ने का जदा स्कोप है, जनम मरन से चूटने के लिए ये ग्यान है, जनम मरन से कैसे चूटेंगे, छोटा सा दिश्टांत है इसमें, कि आखिर हमारे जीवन का मूल क्या है, सब कुछ लुटा के भी मैं जीवन को बचा सकूँ, तो nothing like that, कुछ भी मुझे पे करना पड़े कि मेरा इसी जनम में भगवान जी के होते मेरा मोक्ष हो जाए, एक राजा समराज्य था, राजा था, संद के पास बैठे थे, और राजा अपनी बड़े-बड़े बातें ह उसको बता रहा था, सर, उसको फकीर को, कि मेरे बहुत राजे होंगे, लेकिन मेरे जैसा राजा कोई नहीं होगा, मेरे जैसा समराज्य, मेरे जैसा राज महल कोई नहीं होगा, मेरे जैसे खजाने किसी के पास नहीं होंगे जो सोना चांदी से बरे है मेरे खंबे भी महल के सोने के बने है सिंगासन भी रतनों से जड़त है कि इतनी सुंदर सुंदर राज कुमारियां किसी राजी के पास नहीं होंगी जो मेरे पास है वो अपनी गाथा गाता जा रहे है, गाता जा रहे है, गाता जा रहे है, राज संत सुनता जा रहा है बीच में ही फकीर बोल पड़े, संत बोल पड़े सो बाग्य की बात है कि इतने बड़े समराजी का राजा हो तुम राजा को बोला कितने अच्छी एक्जाम्पल दे, द्यान से सुनना, राजन, imagine करो तुम कभी किसी जंगल में, गहरे डीप जंगल में तुम शिकार के लिए गए हो और तुम खो गए हो, शायद हमारे लिए भी ये कहानी है बटकते बटकते तुम कहीं सुनी जगा पे आप पहुंचे, राजस्थान के उस रतीले मैदान में पहुंचे, घोडे से उत्रे और तप्ती बालू है, तुम उत्र गए, धाई तीन बज गए और तुमें प्यास लगी है इमाजन करना, संत्य ने कैसे उसको जवाब दिया, पानी पीना चाहा, एक बूंद पानी की कहीं नहीं है सुबा से तुम निकले हो, तडप रहे हो, कहीं कोई पानी गूंट मिल जाए नहीं तो तुमारी मृत्यू हो सकती है ऐसे दीरे दीरे तुमारा शरीर जवाब देने लगता है, होश उड़ने लगते है पानी, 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 पानी तुम बोल रहे हो और कोई एक बालक उस समय एक गिलास पानी बॉटल लेता है, बुलाया तो उसने क्या करा? बोला, राजन ये लो पानी, लेकिन तुम इसके बदले में मुझे क्या दोगे? राजन ने बोला, इसके बदले में मैं तुमें दस मुद्राएं, सो मुद्राएं दे दूँगा और तब भी उसने मना कर दिया तो, राजन बोलता हजार मुद्राएं दे दूँगा उसने बोला तब भी मना करा तो एक लाख एक करोड तक वो पहुँच गया एक गलास पानी के लिए उसने बोला संत ने संत राजन ये एक गिलास पानी की कीमत नहीं है एक गिलास पानी की कीमत नहीं है तुमारी जीवन की जिन्दगी का सवाल है जहां तुम सो करोड एक करोड मुद्रा देने को तियार हो गए हूँ तब भी अगर उसने मना किया तो क्या करोगी बोलता मैं आदा राजी दे दूगा संत ने कहा तब भी अगर मना किया तो राजा ने कहा फिर तो मैं उस बच्चे से पूछूँगा तू ही बता और अगर उस जूवक बोलेगा कि एक गलास पानी की कीमत मैं तुमारा पूरा राजी चाहता हूँ उसने बोला हाँ मैं कर दूँगा संत ने बोला राजन ये है जिन्दगी का मुल्य भगवान जी ने क्या बोला जनम मरन से छूटने के लिए ये ज्ञान है तो ये ज्ञान कैसे है अगर हमने इतना इतनी माया इकठी करी है एक राजा जो है गिलास पानी के लिए पूरा राजी दे रहा है और वो अपने इतने कमफर्ट यून में है इतने आराम में है जब उसके गिलास पानी की जूरुत पड़ी तो पूरा राज देने को तेयार है क्या हमारे साथ ऐसा नहीं हो सकता ये मूल्ले है हमारा जो मैंने बगवान जी से इस ग्यान को समझा मुझ आत्मा में समाने से सब काम बन जाएंगे मुझ आत्मा में समाने से मैं कात्मा हूँ मैं कात्मा हूँ तब तुमारे सारे काम बन जाएंगे अपने एक भी करम का पता चले कि ये करम मेरे खाते में है उसको खतम करो एक भी खतम एक भी करम प्रानी चाहे बहू बेटा जमाई ये वो जिठानी, दिवरानी, चाचा, ताया, जो भी है सब जगा उसको खतम करो, सारे खाते अपने खतम करो, किसी के साथ मेरा करम ना रहे, जैसे वा प्यार करकर के हमने अपना रास्ता बनाना है, गुरू हमारा मठका टोटली उल्टा करता है, सिर्फ जैसे जादो बन्ष है, उसको पुरा उल्टा किया जाता है, ने तो पत्तों को पानी देते हैं न, हम जड़ों को पानी देना है, गुरू हमारा मठका टोटल उल्टा करता है, ताकि हम गली गली बटके न, बगवान शबद की वैल्यू करो, गुरू शबद की वैल्यू करो, ऐसे हम लिप मूविंग कर देते हैं गुरु बगवान जी दादा बगवान ये सब हम वैल्यू करें कि कौन है ये लोग कितना गुरु पूर निमा आ रही है कितना गहरा मीनिंग समझना चाहिए कि हमें कौन मिला है और कैसे मिला मैं तो डूंडे नहीं गई थी हर्यों हर्यों